Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 Physics का चैप्टर Law of Motion का Example 5.10 और 5.11 को सॉल्व करेंगे। और यह जो एग्जाम एग्जाम्पल है वह NCERT class 11 Physics के बुक से लिया गया है। तो आइए हम लोग सबसे पहले Example 5.10 को सॉल्व करते हैं। इसमें बोल रहा है A cyclist speeding at 18 km per hour on a level road takes a sharp circular turn of radius 3 meter without reducing the speed. एक cyclist है, वह एक सर्कुलर पाथ पर जा रहा है और सर्कुलर जो पाथ है उसका radius 3 मीटर है और जो इसका speed है वह 18 किलोमीटर पर आवर है। और जब सर्कुलर पाथ से जाता है, turn पर पहुंचता है, तो अपना speed को यह कम नहीं करता है, 18 किलोमीटर पर आवर के speed से ही जाता है। तो the coefficient of static friction between the tyres and the road is 0.1 और इसके साइकिल का टायर और रोड के बीच का जो कोफिशिएंट Friction है वह 0.1 है। Will the cyclist slip while taking the turn, तो क्या यह cyclist turn लेते समय स्लिप कर जाएगा, यह हमें बताना है। तो यह देखिए, इसमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो रोड है वह level road है, यानी जो अंदर के साइड का जितना हाइट है वो बाहर के साइड का भी हाइट सेम है, यानी दोनों का लेवल जो सेम है। तो हम लोगों ने इसका एक इक्वेशन निकाला था इसके पहले वाले वीडियो में, आप देख सकते हैं Circular Motion PhysicsNama पर। तो उसमें हम लोगों ने इसका कंडीशन निकाला था कि अगर सर्कुलर पाथ पर कोई बॉडी जा रहा है और रोड level road है तो उसका maximum speed क्या होता है। तो the condition for the cyclist not to slip is given by, तो v square less than equal to mu S R G, यानी v होता है square root mu S R G. तो यहाँ पर v स्क्वायर निकालेंगे तो v square less than equal to mu S R G, एक कंडीशन होता है। अगर इस speed से अगर जाएगा तो ये cyclist क्या है, cyclist वो स्लिप नहीं करेगा। इसके ये स्क्वायर रूट, ये जो वैल्यू है इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो जो speed आएगा उस speed से अगर जाएगा तो cyclist स्लिप नहीं करेगा। तो आइए हम लोग इसको निकालते हैं। आर थ्री मीटर दिया गया है, जी का वैल्यू हम जानते हैं 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है और म्यू एस भी हमें दिया गया है क्वेश्चन में 0.1। तो अब हम we square निकाल लेते हैं, तो we square हो जाएगा 0.1 मल्टीप्लाई 9.8 मल्टीप्लाई 3, तो ये आ जाएगा 2.94 मीटर स्क्वायर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी we square का जो वैल्यू हुआ ये हो गया 2.94 मीटर स्क्वायर पर सेकेंड स्क्वायर। अब हम जो क्वेश्चन में दिया गया है जो cyclist का speed है उस उसके इस speed का हम स्क्वायर निकालते हैं। तो आइए देखते हैं, cyclist का वेलोसिटी भी 18 किलोमीटर पर आवर दिया गया है, तो इसको हम मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं। तो किलोमीटर पर आवर में अगर कोई वेलोसिटी दिया गया है तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए डायरेक्ट हम फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये इसको करेंगे तो ये फाइव मीटर पर सेकंड हो गया। अब we square निकालेंगे तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो गया, तो twenty five metre square per second square हो गया we square. और यहाँ देखते हैं कि we square कितना है, 2.94 है, और यहाँ we square देख रहे हैं कि 25 है। तो we square का वैल्यू कितना होना चाहिए था, 2.94 या इससे कम होना चाहिए था। यहाँ पर तो 2.9 से बहुत ही अधिक है। तो क्या है, cyclist क्या है, वह जब जाएगा turn लेगा तो वह स्लिप कर जाएगा, वह गिर जाएगा। The condition is not obeyed, the cyclist will slip while taking the circular turn. तो ये हमारा 5.10 सॉल्व हो गया। अब हम 5.11 को सॉल्व करते हैं। A circular race track of radius 300 metre is banked at angle of 15 degree. यह circular racetrack है जिस पर कार रेसिंग होता है, तो और इसका जो radius है वह 300 मीटर है और जो एंगल है banked है उसका 15 डिग्री दिया है। ये एंगल है 15 degree banked at angle 50 degree, इसका मीनिंग क्या हो गया, ये जो लाइन है ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, यह रोड के हॉरिजॉन्टल है। और ये जो एरो है यह है जो देखिए बैंक में, बैंक रोड में क्या होता है कि अंदर का अंदर का तरफ का जो पोर्शन होता है वह थोड़ा डाउन होता है और बाहर की तरफ का जो पोर्शन होता है कुछ अंदर के तरफ के पोर्शन से कुछ हाइट पर होता है। तो यह जो एरो है इस रोड के सरफेस से सटा हुआ है, तो हॉरिजॉन्टल और जो रोड का सरफेस है इन दोनों के बीच का जो एंगल है यहाँ पर थीटा है, यानी क्वेश्चन में 15 डिग्री दिया गया है, यानी ये एंगल 15 डिग्री है, 15 डिग्री है। तो और कोएफिशिएंट भी दिया गया race car and the road is to zero point two, यानी कार और रोड के बीच का जो Coefficient of Friction है वह 0.2 दिया गया है। तो हमें क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट में पूछ रहा है optimum speed of the race car to avoid wear and tear of its tyres, यानी पूछ रहा है कि हम कितना मैक्सिमम speed पर इसके केस में कार को चला सकते हैं कि कार के टायर पर कोई फोर्स नहीं लगे। तो कार के फोर्स पर कौन सा फोर्स लगता है, कार के टायर पर सिर्फ Friction फोर्स लगेगा। तो अगर Friction फोर्स नहीं लगेगा तो उस केस में हम मैक्सिमम speed कितना चला सकते हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो Circular Motion में हम लोगों ने एक इक्वेशन ड्राइव किया था, उसमें हम लोगों ने कंसीडर किया था कि अगर banked road है तो जो कोई भी अगर बॉडी Circular Motion में मूव करती है तो उस पर सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है, और यह जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है कोई अलग से फोर्स नहीं होता है, अलग अलग कंडीशन में अलग अलग सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। जैसे आप एक रस्सी में पत्थर को बांधकर उसको घुमाएंगे तो जो रस्सी का या रोप का जो टेंशन होगा वही सेंट्रीपिटल फोर्स होगा। उसी तरह अर्थ है सन के तरफ चारों तरफ रिवॉल्व करती है, तो अर्थ पर जो सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है वह यहाँ पर जो सन का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वहां से इसको मिल रहा है। और तो, और इस केस में देख रहे हैं, इस केस में सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से मिल रहा है? इस केस में सेंट्रीपिटल फोर्स है जो, जो नॉर्मल फोर्स है उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और जो फ्रिक्शनल फोर्स है उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है उससे मिल रहा है। तो यह हम लोगों ने इक्वेशन को इसके पहले वाले वीडियो में ड्राइव किया है, आप वहां पर डिटेल में देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमें Friction फोर्स को फर्स्ट पार्ट में क्या है, Friction फोर्स को कंसीडर नहीं करना है क्योंकि उसके टायर पर Friction फोर्स नहीं लगना चाहिए। तो हम यहाँ पर एफ कॉस थीटा यानी हॉरिजॉन्टल फोर्स को नहीं कंसीडर करेंगे, Friction Friction का हॉरिजॉन्टल फोर्स को नहीं कंसीडर करेंगे। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होगा, सिर्फ नॉर्मल फोर्स के कारण जो नॉर्मल फोर्स का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा वही Friction, वही सेंट्रीपिटल फोर्स होगा। तो हम लोगों ने यह इक्वेशन डिराइव किया था कि the optimum speed V naught is given by equation V naught equal to square root R G tan theta. तो हमें इस इक्वेशन में हम वैल्यू पुटअप कर देंगे तो हमें मैक्सिमम स्पीड, ऑप्टिमम स्पीड मालूम चल जाएगा। तो वी नॉट हो जाएगा, जी की जगह हम टेन लेंगे, आर की जगह थ्री हंड्रेड और टेन थीटा की जगह थीटा की जगह फिफ्टीन डिग्री ले लेंगे तो टेन फिफ्टीन डिग्री हो गया। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो स्क्वायर रूट सेवन एटी आ जाएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो eighteen twenty eight metre per second आ गया वी नोट। यानी बिना Friction के, बिना Friction कंपोनेंट के यह आसानी से कार 28 मीटर पर सेकंड के स्पीड से जा सकती है। अगर हम सेकेंड पार्ट बोल रहे हैं maximum permissible speed to avoid slipping, और मैक्सिमम permissible speed क्या हो सकता है कि कार स्लिप नहीं करे, तो इसमें हम मैक्सिमम स्पीड में क्या करेंगे, जो Friction का भी जो कंपोनेंट है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट उसको भी कंसीडर करेंगे। तो इसको कंसीडर करके हम लोगों ने एक इक्वेशन निकाला था इसके पहले वाले वीडियो में। तो भी मैक्सिमम हो जाएगा square root R G mu plus tan theta one minus mu tan theta. तो ये इसको हम वैल्यू पुटअप कर देंगे तो 300 मल्टीप्लाई टेन zero point two plus tan fifteen degree one minus zero point two tan fifteen degree, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा स्क्वायर रूट 1458.7 और इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 38.19 मीटर पर सेकेंड। यानी इस केस में देख रहे हैं कि इसका speed अधिक है, मैक्सिमम speed अधिक है। मैक्सिमम speed अधिक क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने Friction का भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कंसीडर किया, लेकिन Friction क्या है, हमेशा रिलायबल नहीं है। कभी ट्रैक पर पानी गिरा है, ऑयल गिरा है, या मान लीजिए कि रोड का जो पत्थर है वो उखड़ गया है, तो वहां पर जो म्यू है वह कम हो जाएगा। तो अगर हमें Optimum speed यानी इस speed पर हम आसानी से चला सकते हैं, जो फर्स्ट पार्ट में जो speed आया था 28 मीटर पर सेकेंड, इस पर हम आसानी से चला सकते हैं। अगर Friction कंपोनेंट को भी कंसिडर करें तो यह मैक्सिमम speed हो जाएगा 38.1 मीटर पर सेकेंड। तो यह आज का वीडियो समाप्त हुआ। Thanks for.